पूर्व जन संपर्ग मंत्री कॉंग्रेस विधायक पीसी शर्मा ने कहा उपचिनाओ में 24 सीट एक कॉंग्रेस जीतेगी जनता ने पहले भी कॉंग्रेस को वोट दिया था शर्मा ने कहा बीजेपी में अब विद्रोष की शुरुआत है वहीं ग्रह और स्वाथ मंत्री नरो पूल कर सकता में आये थे जिन्होंने किसानों का दो लाग का कर्द माफ नहीं किया लड़कियों की शादी का पैसा नहीं दिया बच्चियों को कूटी नहीं दी नौजवान को बेरोजगारी का फट्ता नहीं दिया वो लोग सोचें जनता हिसाब चुकाएगी व्हूस्वानाम के लिए कि तयारी भारतियंता प्रटी को थोड़ी करना है भारतियंता प्रटी तो जो काम करती है जंता तयारी करती है उसके लिए है वह सोचें जो जूट बोलके सरकार में अगए थे एक कोई दो लाग का करजा माफ नहीं किया, एक नोजवान को बेरोजगारी भत्त नहीं दिया, एक बेटी को एक क्यावन हजार रुपया नहीं दिया, एक बेटी को इसकूटी नहीं दिया, वो सोच नहीं है जनता है, इसा आप चुकाएगी उनका, हमको तहिया रही का प्रवाद शब्र रखें नहीं तो भ्रहम प्यादा होगा चाराओं बैठक में आपके सामने हैं जब मुख्यमंत्री चाहेंगे तब होगा तेरे मेरे चाहने से कैसे होगा अभी कोई भी केंद्री ने कोई भी नहीं निकला है बाहर आप उसको आपको न्यूज बनाना हो तो किसी नहीं भी फील्ड में जाने सबको रोका हुआ है कोई भी फील्ड में नहीं जा रहा इच्छा तो हमारी भी है ना फुर्जन संपर्गमंत्री पीसी शर्मा का दावा है कि उप्चुनाव में 24 सीठे कॉंग्रेस ही जीतेगी उन्होंने कहा जंता ने पहले भी कॉंग्रेस को वोट दिया था बीजेपी ने खरीद फरोग्त से सरकार बनाई है शर्मा ने कहा आने वाले उप्चुनाव में कॉंग्रेस अध्यक्ष कमनाथ के मित्रस्व में 24 सीठे जीत कर हम सरकार बनाएंगे कि जिस तरह से 70 विदायक भारती जन्ता पार्टी के 75 विदायक गोपाल में भूबर हैं मंत्री बनने कर दीगा और सीठ है उनके पाँच दस और सीनियर लीडर गोपाल भारगोजी जो नेता पिजवर्ष थे बागी सब नेता उनके पीछे थे उनको जिस तरह से बाहर कर दिया गया है तो मैं सुचता हूँ कि जैसे ही यह मंत्री बनने कर गठन होगा भगदर अपना बचेगी संगीत 300 लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक पकदंडियों से सड़कों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राजडीती से कूट मीती तक दखन न आप देख रहे हैं दखल्यू